हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत तो स्वागत है दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं यूपी डीएलएड यानी कि btc admission 2023 की लास्ट डेट के बारे में, जो कि आज समाप्त हो रही है। जितने भी स्टूडेंट्स यूपी डीएलएड यानी कि बीटीसी 2023 में एडमिशन लेना चाहते हैं, वो सभी स्टूडेंट्स को अपना एडमिशन यानी कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म आज यानी कि 21 अगस्त तक हर हाल में फिल कर देना है और कल 22 अगस्त आपको अपनी फ़ीस पेमेंट करने की लास्ट डेट रखी गई है। इसके साथ ही 24 अगस्त तक आप अपने फॉर्म का जो फाइनल प्रिंट आउट है उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूपी डीएलएड बीटीसी से संबंधित पल पल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। एक चीज़ आपको पहले ही कंफर्म कर दें कि आज है लास्ट डेट फॉर्म भरने की, तो आज आपके यूपी डीएलएड आवेदन की जो वेबसाइट है वो ठीक से वर्क नहीं कर पाएगी और हो सकता है आज आपका जो फॉर्म है वो भी फिल ना हो पाए, लेकिन आपको हार नहीं मानना है। अगर आपका फाइनल ईयर का रिजल्ट आ चुका है, यूनिवर्सिटी की तरफ से घोषित हो चुका है, तो आप ट्राई ज़रूर करते रहिए। इसके साथ ही बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आते रहते हैं, लेकिन वो वीडियो को नहीं देखेंगे, नहीं देखेंगे, उनका कहना है कि हम नहीं देखेंगे, लेकिन हम आपको ज़रूर बताएंगे कि अगर आपका रिज़ल्ट आ चुका है तो और आपके पास आपकी मार्कशीट का सीरियल नंबर यानी कि जो मार्कशीट नंबर होता है वो अवेलेबल नहीं है, तो वहाँ पर आपको नॉट अवेलेबल फिल कर देना है। इस तरह से लिख देना है एन ए, ठीक है, इस तरह से लिख देना है एन ए। जहाँ पर मार्कशीट नंबर मांगा गया है वहाँ पर मार्कशीट नंबर में आपको एन ए फिल कर देना है। इससे किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आपकी नहीं होने वाली है, आपका एडमिशन फॉर्म फिल हो जाएगा और आपका जो एडमिशन है वो भी हो जाएगा। तो आज लास्ट डेट है आपके एडमिशन फॉर्म फिल करने की। जिन भी भाई बहन को पता नहीं है वो खुद पता चलाएं और दो सा, साथ में दो चार अपने भाई बहनों को भी इस बारे में पता चलाएं, यानी कि वीडियो को शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि सभी फ्रेंड्स को पता चल सके कि आप आज यानी कि इक्कीस अगस्त तक अपना डीएलएड का एडमिशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इस डेट को आगे बढ़ाया जाएगा या नहीं बढ़ाया जाएगा, इससे पहले दो बार आपके एडमिशन फॉर्म फिल करने की जो डेट है वो बढ़ाई जा चुकी है। दो जून से आपके फॉर्म फिल किए जा रहे थे, पहले सत्ताईस जून लास्ट डेट थी, सत्ताईस जून के बाद सत्ताईस जुलाई कर दी गई, ठीक है। तो यहाँ पर जो दो जून दो जून से सत्ताईस जून लास्ट डेट थी, ठीक है। सत्ताईस जून के बाद जो डेट बढ़ाई गई वो सत्ताईस जुलाई तक बढ़ाई गई, उसके बाद सत्ताईस अगस्त तक बढ़ाई गई, तो ये दो बार लास्ट डेट बढ़ाई गई, ठीक है। और ये अभी जो डेट बढ़ाई जा चुकी है ये सत्ताईस अगस्त तक नहीं है, बल्कि ये है आपकी इक्कीस अगस्त तक, ठीक है। तो इस तरह से आपके जो फॉर्म है वो इक्कीस अगस्त तक फिल किए जा रहे हैं। अब इक्कीस अगस्त के बाद डेट को आगे बढ़ाया जाएगा या नहीं बढ़ाया जाएगा ये पूरी तरह से पीएनपी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आवेदनों की संख्या अच्छी आ गई होगी, फॉर्म अच्छी मात्रा में आ गए होंगे, ज़्यादा फॉर्म फिल हो हो गए होंगे, तो पीएनपी अब नहीं चाहेगी कि बार बार डेट को एक्सटेंड किया जाए, क्योंकि आपके लिए तो डेट एक्सटेंड हो जाती है, लेकिन इसका जो पूरा यहाँ पर खामियाजा है वो बाद में आपको ही भुगतना पड़ता है, क्योंकि जो सीज़न है वो लेट होता है, ठीक है। इससे क्या होता है सीज़न लेट होता है, फिर आपकी पढ़ाई लेट स्टार्ट होती है और इसका पूरा इफेक्ट किस पर पड़ता है, आपके एग्ज़ाम पर पड़ता है। फिर आपके जो एग्ज़ाम है वो लेट होते हैं, फिर बाद में आप चीखते चिल्लाते हैं, जिस वजह से अगर पीएनपी को अच्छी मात्रा में आवेदन मिल गए होंगे, ठीक है, लगभग डेढ़ से दो लाख के आसपास आवेदन मिल गए होंगे, तो अब मुश्किल से ही पीएनपी इस डेट को एक्सटेंड करेगी। फिलहाल हम ये नहीं कह रहे हैं कि डेट एक्सटेंड नहीं होगी, इस बारे में पीएनपी ही डिसीजन लेगी। पीएनपी परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय, परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय उत्तर प्रदेश प्रयागराज की तरफ से जो भी फैसला लिया जाएगा, हम वीडियो के माध्यम से आपको अवगत करा देंगे कि डेट आगे बढ़ाई जाएगी या नहीं बढ़ाई जाएगी। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। आप हमारे साथ इस तरह से बने रहेगा। अगर डेट आगे बढ़ाई जाएगी तो हम वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दे ही देंगे। बाकी दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हुए एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.